ज्योति एक सुंदर, पढ़ी लिखी, समझदार लड़की थी। कॉलेज में उसने दो तीन गोल्ड मेडल अपने नाम किए थे। पुरस्कार वितरण के लिए शहर के प्रतिष्ठित बिजनेसमैन अरुण कुमार जी को बुलाया गया। पुरस्कार देते हुए उन्हें ज्योति अपने बेटे रोहित के लिए पसंद आ गई। उन्होंने घर जाकर अपनी पत्नी रीमा जी और राहुल से इस विषय पर बात की। पिता की बात मानकर रोहित माता पिता के साथ ज्योति को देखने उसके घर गया। ज्योति की सुंदरता पर रोहित पहली नज़र में ही मोहित हो गया। रीमा जी ने भी सोचा कि छोटे घर की लड़की है, दबकर रहेगी। ज्योति के पिता बचपन में ही गुजर गए थे। माँ ने ही सिलाई करके और दूसरों के घर खाना बनाकर ज्योति और उसके भाई की परवरिश की थी। इतने बड़े घर का रिश्ता आया था, इसलिए ज्योति की माँ का मना करने का कोई सवाल ही नहीं उठता था। शादी बहुत अच्छे से हुई। लगभग सारा खर्चा अरुण जी ने ही किया। रोहित ने एक नया बिज़नेस शुरू किया। उसके उद्घाटन समारोह में ज्योति ने अपनी माँ और भाई को भी बुलाया। फ़ंक्शन खत्म होने पर ज्योति ने माँ को कुछ दिनों के लिए रोक लिया। एक बार ज्योति के ससुर जी से मिलने उनके खास दोस्त आए। मेहमानों ने खाने की तारीफ़ की तो ज्योति ने कहा कि यह खाना उसकी माँ ने बनाया है। तब उसकी सास बोली कि ज़िंदगी भर उन्होंने खाना ही तो बनाया है। आरती जी ने उनसे मिलने की इच्छा जताई तो ज्योति अपनी माँ को बाहर लाई और सबसे मिलवाया। ज्योति बोली, यह मेरी माँ है। पापा के गुजर जाने के बाद इन्होंने सिलाई और दूसरों के घर खाना बनाकर हमें इस लायक बनाया है। सबके जाने के बाद रोहित बोला, क्या ज़रूरत थी सबके सामने सिलाई और खाना बनाने की बात कहने की? ज्योति ने कहा, मुझे उन पर गर्व है, जिस मेहनत से उन्होंने हमें बड़ा किया। आप लोग इस तरह मेरी माँ का अपमान नहीं कर सकते। रोहित और उसकी माँ चुपचाप सुनते रह गए। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो अपने दोस्तों और परिवार के साथ लाइक और शेयर करें। ज्योति एक सुंदर, पढ़ी लिखी, समझदार लड़की थी। कॉलेज में उसने दो तीन गोल्ड मेडल अपने नाम किए थे। पुरस्कार वितरण के लिए शहर के प्रतिष्ठित बिजनेसमैन अरुण कुमार जी को बुलाया गया। पुरस्कार देते हुए उन्हें ज्योति अपने बेटे रोहित के लिए पसंद आ गई। उन्होंने घर जाकर अपनी पत्नी रीमा जी और राहुल से इस विषय पर बात की। पिता की बात मानकर रोहित माता पिता के साथ ज्योति को देखने उसके घर गया। ज्योति की सुंदरता पर रोहित पहली नज़र में ही मोहित हो गया। रीमा जी ने भी सोचा कि छोटे घर की लड़की है, दबकर रहेगी। ज्योति के पिता बचपन में ही गुजर गए थे। माँ ने ही सिलाई करके और।